हुआ क्या?
सतीश जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, उनका ही बयान मैं कोट करूंगी। उनकी ओर से कहा गया है कि देखिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया लेकिन बीजेपी उसको ओन करने लगी। इसमें आप लोगों का रोल कहाँ है? जब सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया, कोई भी सरकार रहती वो मंदिर बनवाती। आप लोगों ने बहुत स्लो मंदिर का काम शुरू किया है, उनकी सरकार आएगी तो काफी तेजी से काम आगे बढ़ाया जाएगा।
आप जाके आप जाके देखिए, वर्ल्ड क्लास का अयोध्या बनेगा। चारों तरफ हजारों करोड़ रुपए के बीजेपी बनवाएगी।
कौन बनवाएगा?
हमारी केंद्र सरकार ने पैसे दिए हैं, उत्तर प्रदेश सरकार ने पैसे दिए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। सारा कुछ हम लोगों ने सदन से और अपने मंत्रिमंडल से पास किया है उसको। आज चारों तरफ आपको वहां पर बनते हुए आपको एक्सप्रेसवे दिख रहे हैं, चारों तरफ आपको बनती हुई सड़कें दिख रही हैं, पुल दिख रहे हैं, उनका जाल दिख रहा है। आज घाटों का सौंदर्यीकरण दिख रहा है। आज अयोध्या में दीप दीपावली मनाई हुई दिख रही है। आज 24 करोड़ लोगों ने आज कुंभ में स्नान किया और कितने सफल होकर हमारा कुंभ का मेला संपादित हुआ, किसी ने देखा क्या? आज आज वहां पर रंगों का उत्सव मनता है अयोध्या में। कभी किसी राजनेता की तरफ से, किसी दल की तरफ से, सरकार की तरफ से हुआ था क्या? आज बाबा विश्वनाथ के मंदिर में आप चले जाइए, काशी में काशी बदला हुआ शुरू, हवाई अड्डे से बैठिए सीधे आप काशी मंदिर के पास में पहुंच जाएंगे। पुलों के जाल से लेकर आज सा, साफ सुथरा शहर के साथ साथ आज वहां पर बड़ी ट्रक भी अंदर मंदिर के तक का चली जाए। पूरा काशी बदल गया है, मथुरा बदल गया है, अयोध्या बदल गया है, प्रयागराज आज बदल गया है, Lucknow आज बदल गया है।
हम्म,
कोरोना ऐसे संक्रमण काल में भी चौवन हजार करोड़ का एक साल में एक साल में आज इन्वेस्टमेंट आया है। चार लाख अड़सठ हजार करोड़ के निवेश हुए थे तो विपक्ष हंस रहा था कि ये तो झूठा इन्होंने इन्वेस्टर मीट की है।
ठीक है,
तीन लाख करोड़ के उसमें एमओयू साइन हो गए, काम शुरू हो गया।
तो ये जनता को समझा पा रहे हैं आप जो बातें यहाँ पर गिना रहे हैं, या फिर लग रहा है कि नहीं एक सत्ता विरोधी लहर का सामना भी पांच साल के बाद करना पड़ता है?
देखिए देखिए उत्तर प्रदेश
और यूपी का तो इतिहास रहा है कि सरकारें किस तरह से पांच साल के बाद बदल जाती हैं, खासतौर से कुछ सालों में हम नजर डालें तो।
बीजे बीजेपी का इतिहास रहा है, हम बार बार सत्ता में आने वाले लोग हैं। मध्य प्रदेश में हम बार बार आते हैं, कर्नाटका में हम फिर से आए, हम आसाम में भी दूसरी बार भी आपके सामने ताजा लौट के आए हैं, गोवा में हम लौट कर आए हैं। ये बीजेपी का इतिहास नहीं, ये दूसरे दलों का है, वो लौट कर नहीं आते।
ठीक, अखिलेश यादव के ही शब्दों में उन्होंने कहा ब्राह्मण, दलित और मुसलमान, इनका शोषण करने का काम आपकी सरकार की ओर से किया गया है। मैं आ जाती हूं मुसलमानों पर, आपको वोट नहीं चाहिए मुसलमानों का। मुनव्वर राणा की ओर से अब कहा जा रहा है कि देखिए योगी जी अगर आ गए दोबारा से सत्ता में तो फिर मैं प्रदेश छोड़कर चला जाऊंगा।
देखिए
मुस्लिमों की वोट चाहिए बीजेपी को या बिल्कुल चाहिए ही नहीं? आप लोगों ने साइड कर रखा है।
वो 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 हमारे बुजुर्ग हैं और अच्छे शायर हैं, माँ पे बहुत अच्छी कविता भी कहते हैं। मुझे अफसोस होगा क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव के बाद अगर वो बाहर जा रहे होंगे तो बाहर विदाई देने के लिए मुझे जाना पड़ेगा, क्योंकि मैं उनका सम्मान करता हूं, क्योंकि योगी जी आएंगे ही आएंगे। और अगर कोई घोषणा करेगा बाहर जाने की तो उसको जाना ही पड़ेगा।
तो आप उनकी विदाई करने के लिए जाएंगे?
नहीं नहीं, मैं विदाई करना नहीं चाहता, मैं तो चाहता हूं Lucknow में रहें, लेकिन अगर वो खुद से कोई घोषणा करता हूं, मैं तो उनका सम्मान करता हूं, उनकी कविता जो माँ पे सुनाते हैं तो मैं सुनता भी हूं, लेकिन किसी के बहकावे में आकर अगर वो ऐसा बोल रहे हैं
किसके बहकावे में आ रहे हैं?
तो ब-, लोग छदम रूप पे प्रचार करते हैं।
हम्म।
आप Lucknow की बात करते हैं, माननीय अटल जी, Lucknow चुनाव होता था, कितना प्रतिशत मुसलमान उनको मिलता था। मैं 110 वार्ड में से मैं 106 वार्ड में जीत कर आया हूं चुनाव। 27 वार्ड ऐसे हैं जो मुस्लिम बाहुल्य है। 27 में से 25 वार्ड में मैं चुनाव जीता हूं। क्या
अटल जी की बात कर रहे हैं, अभी मौजूदा सरकार के बारे में बताइए ना, मुस्लिमों के वोट मिलते हैं क्या आप लोगों को?
मैं, मैं, मैं मौजूदा सरकार में चुनाव महापौर का जीत के आया हूं, 110 वार्ड में से 106 वार्ड जीत के आया हूं। और माननीय राजनाथ सिंह जी भी चुनाव जीत के आए हैं, जो मुस्लिम बाहुल वोटों का आप निकाल लीजिए क्रम, आप देखिए कितना वोट यहां पर मिला है। हिंदू और मुस्लिम के आधार पर पार्टी ने काम ही नहीं किया।